तो दोस्तों आपने देवराज इंदर के सबसे प्रमुक अस्त्र वज्र के बारे में तो सुना ही होगा ये वही अस्त्र था जिसके प्रहार से सोयम हनमान जी मूर्शित हो गए थे तो इस सस्त्र की शक्ती का अंदाजा तो आप लगा ही सकते हैं तो दोस्तों क्या आप जानते हैं कि देवराज इंदर को इस अस्त्र की प्राप्ती किस्से हुई थी और ये अस्त्र किस धातु से मिलकर बना था एक असुर जिसको ये वर्दान प्राप्त था कि उसकी मृत्यू ऐसे किसी भी अस्तर और सस्तर से नहीं होगी जो किसी भी पत्थर या धातू से मिलकर बना है तो उस असुर का वद करने के लिए देवराज इंदर ने रिशी दधीची के अस्तियों से इस अस्तर का निर्माण किया था जिसके फॉल सरूप उस असुर का वद किया जा सका आज का यह वीडियो अच्छा लगा होगा और ऐसे ही और शॉट फैक्स देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में